हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं RPF कांस्टेबल एंड एसआई भर्ती के बारे में। दोस्तों साल 2022 में ये भर्ती आने वाली है, इसके बारे में दोस्तों एक लेटेस्ट खबर आया हुआ है। बहुत लोग आप लोगों को बिना कोई एविडेंस का मई मंथ बता रहे हैं कि मई मंथ में आएगी ये भर्ती, कुछ लोग जून मंथ बता रहे हैं कि जून मंथ में आएगी ये भर्ती। दोस्तों पूरी रियलिटी के साथ आप लोगों को एविडेंस के साथ इस वीडियो में इंफॉर्मेशन मैं देने वाला हूँ, बने रहिए आप लोग इस वीडियो में। हाल फिलहाल में एक नया लेटेस्ट खबर रेल मंत्री के द्वारा आई थी न्यूज़पेपर में। यहाँ पर आप लोग सबसे पहले ये देखिए दोस्तों, रेलवे में दो लाख अट्ठानवे हज़ार चार सौ अट्ठाईस पद खाली, वैष्णव यहाँ पर बताया गया है ने कहा कि रेलवे में रिक्त पदों की कुल संख्या दो लाख अट्ठानवे हज़ार चार सौ अट्ठाईस है। उन्होंने लोकसभा में एक प्रश्न के लिखित उत्तर में कहा, रेलवे ऑनलाइन भर्ती कर रहा है और भर्ती प्रक्रिया को तेजी किया जा रहा है। कहने का मतलब है दोस्तों, भर्ती प्रक्रिया है जो ये पदे हैं इसको फिल करने के लिए तेजी बनाई गई है। अब आप लोगों में से कुछ उम्मीदवार कहेंगे कि RPF के बारे में क्या इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पर आप लोग समझिएगा दोस्तों, रेलवे तीन साल से खर्च में कटौती के नाम पर भर्तियां नहीं कर रहा था। आगे दोस्तों क्या कुछ बताया गया है आप लोग देख सकते हो मीटिंग वगैरह के बारे में। सबसे मुद्दे की बात जो बताई गई है वही आप लोग देखिए। बताया गया है खाली पदों को भरने के लिए विस्तृत चर्चा की गई। आगे बताया गया है इसमें सेफ्टी के 50 प्रतिशत पदों को भरे जाने के लिए सहमति बनी। कहने का मतलब है दोस्तों सेफ्टी के लिए मतलब सुरक्षा के लिए। ये तो आप लोग जानते ही हो कि RPF आरपीएसएफ के द्वारा ही सुरक्षा की जाती है रेलवे में। जी हाँ दोस्तों, RPF और आरपीएसएफ की भर्ती जल्द आप लोगों को देखने को मिलेगा। साथ के साथ आप लोग देख सकते हो इसके बाद रेलवे बोर्ड ने अस्सी हजार से अधिक पदों पर खुली भर्ती का आदेश जारी किया है। कहने का मतलब है पचास प्रतिशत पदों को जो भी खाली है RPF आरपीएसएफ के वो भरा जाएगा जल्द से जल्द। उसके बाद अस्सी हजार और पदों को फिल किया जाएगा जल्द से जल्द। ऐसी इंफॉर्मेशन दोस्तों रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से आ रहा है। भास्कर भी रेलवे के खाली चल रहे पदों का मुद्दा उठाता रहा है। उत्तर पश्चिम रेलवे के तहत आने वाले जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और अजमेर में भी सेफ्टी कैटेगरी के चार हज़ार सात सौ पचपन पदों पर भर्तियां की जाएगी। यानी दोस्तों कहने का मतलब है चार हज़ार सात सौ पचपन पदों पर केवल इन जोनों में भर्ती होगी सेफ्टी कैटेगरी में। कुल मिलाकर मैं यही आप लोगों को बता दूं कि अट्ठारह हज़ार के समथिंग अलग अलग जोनों में भर्ती आएगी RPF आरपीएसएफ की, उसमें दरोगा की भी भर्ती इंक्लूड है। दोस्तों ये तो इन्फॉर्मेशन हो गई कि भर्ती आने वाली है, कितने पदों पर आएगी इसके बारे में। अब दोस्तों बात किया जाए भर्ती कब आएगी, आवेदन कब स्टार्ट होंगे।
मई के एंड या फिर दोस्तों जून के फर्स्ट वीक में आने की पूरी इन्फॉर्मेशन लगभग मिल रही है। वैसे आप लोग समझ लीजिए कि 15 मई के बाद ही आप लोगों का नोटिफिकेशन आ सकता है। इसके अलावा अगर बात किया जाए एज लिमिट के बारे में तो 18 से 25 साल जनरल वालों के लिए एज मांगी जाती है, किसका, कांस्टेबल पदों का। और दोस्तों अगर एसआई की बात किया जाए तो 20 से 25 साल जनरल वालों की एज मांगी जाती है। और रिलैक्सेशन जो एज पर रूल है वही दोस्तों रिलैक्सेशन है ओबीसी एससी एसटी वालों के लिए। इसके अलावा अगर बात किया जाए हाइट एक सौ पैंसठ सेमी केवल हाइट मांगी जाती है rpf की भर्ती में। जी हाँ दोस्तों, इसके अलावा कोई और लेटेस्ट अपडेट आएगी डेफिनेटली आप लोगों तक इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए।